आप लोग जब ब्लाउज बनाते हैं तो ब्लाउज अच्छे से बना लेते हैं, उसके बाद आस्तीन जब इस पे चढ़ाने की बारी आती है मुड्ढे पे, आस्तीन यानी बाजू ज्वाइंट करने की बारी आती है, तो आप कितने भी अच्छे तरीके से बाजू की कटिंग किए हुए रहते हैं, लेकिन फिर भी आपको क्या होता है कि छोटा बड़ा हो जाता है चढ़ाते टाइम। आगे के साइड में छोटा हो जाता है या पीछे के साइड में छोटा हो जाता है, कहीं ना कहीं एक जगह पे छोटा हो जाता है। कब छोटा होता है? जैसे ही आप ये वाली जो है, ये वाली चटका मिलाते हैं, सेंटर मुड्डे की सेंटर से मिलाते हैं, वैसे ही आपका जो स्लीव्स है वो एक साइज छोटा हो जाता है, चाहे इधर छोटा हो या इधर छोटा हो, चाहे आप कितने अच्छे तरीके से कट किया हो, ठीक है। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि ये क्यों छोटा हो जाता है, इसकी टेक्निकल रीजन क्या है और आप क्या करेंगे तो आपका ये स्लीव जो है छोटा नहीं होगा। साथ में मैं अटैच करके भी बताऊंगा, पहले आप रीजन समझ लीजिए। यह एक अल्टरनेट कुर्ती है, इसकी मेन वीडियो जो है वो हमारे दूसरे चैनल पे आएगा, बुटीक सिलाई सेंटर पर, तो उस पे आप देख सकते हैं। और इसमें आपको मैं बाजू के लिए बताऊंगा। एक कुर्ती है लेकिन आप इसे ब्लाउज भी समझ सकते हैं, सेम ही तरीका रहेगा, ठीक है। देखिए इसमें क्या चेंजेस है वो मैं बता देता हूं आपको। ये हमारा फ्रंट की भाग है, ये हमारा बैक की भाग है। बैक की भाग फ्रंट जो है यहां तक कटा हुआ है और इससे एक इंच एक्स्ट्रा हमारा बैक कटा हुआ है। जो चीज ब्लाउज में आप लोग बिल्कुल भी नहीं करते हैं, बैक के पार्ट को अलग एक्स्ट्रा नहीं कट करते हैं, सेम ही कटिंग करते हैं यहां से, ठीक है। अब कुछ लोग बोलेंगे कि हम लंबाई बढ़ाते हैं फ्रंट का, वो नहीं करना है, यहां की बात मैं कर रहा हूं। तो यहां पे आप नहीं बढ़ाते हैं, जिसके कारण क्या होता है कि फ्रंट की जो है ये वाली गहराई ये ज्यादा होती है और बैक की ये गहराई कम होती है, तो दोनों का मेजरमेंट जो है वो अलग-अलग हो जाता है। इसका मेजरमेंट अलग होता है और इसका मेजरमेंट अलग होता है। हम एग्जाम्पल के लिए यही से मान लेते हैं। तो इसमें क्या होता है कि ये तो सेम ही आपने ऐसे करके कट लगाया है, ऐसे करके, तो सेंटर आप यहीं से मिलाएंगे तो एक तरफ मिलेगा लेकिन दूसरे तरफ नहीं मिलेगा। और अगर आप इसे बढ़ाकर कट करते हैं तो आपको ये problem नहीं आएगा, ठीक है। कोई बात नहीं, आप बढ़ा के नहीं कटिंग किए हैं और आपको नहीं मिल रहा है, फ्रंट की साइड में छोटा हो जा रहा है, तो आपको क्या करना है। देखिए हमारा हल्टर नेक या हाई नेक कुर्ती की नेक डिजाइन बनकर तैयार हो चुका है, कुछ इस तरीके से दिख रहा है। इसी में हम आपको बाजू यानी sleeves attach करके दिखाएंगे। अब इसमें समझिएगा कि कहां आपको problem आता है। जब आप शोल्डर बड़ा नहीं रखते हैं पीछे से एक इंच, तो आपका सेंटर यहां पे आता है, यहां पे आता है तो आप ऐसे करके मेजरमेंट करते हैं। देखिए ये हमारा जो है डबल फोल्ड में आप अगर देखेंगे तो ये हमारा कट सेंटर पॉइंट बनकर आता है ये वाला, ठीक है। और आगे की पार्ट ये वाला हुआ जो मैंने कट करके रखा है। अब यहां से जब आप लेते हैं, ज्वाइंट करते हैं ऐसे, ऐसे करते हैं तो इधर पे आपको छोटा हो जाता है, लेकिन बैक में परफेक्ट हो जाता है, ठीक है। अब इस सेंटर पॉइंट जो है इसका यहाँ पे आएगा, यहाँ पे देखिए अभी इसमें हम ज्वाइंट करेंगे तो यहाँ पे आएगा, तो यहाँ से हम आपको माप कर दिखाएंगे आसानी से, देखिएगा ध्यान से, यहाँ पे आया, आया कि नहीं आया? यही बैक में जाएगा तो ये परफेक्ट हो जाएगा। तो आपको समझ में आएगा कि problem आप लोगों को कहाँ पे होता है। अब अगर आपको problem आता है तो आपको क्या करना है, फ्रंट की पार्ट को ऐसे थोड़ा सा खींच देना है और खींचने के बाद यहाँ पे अटैच कर देना है सेंटर मिला के, तो भी परफेक्ट हो जाएगा। नहीं तो आपको क्या करना है, एक आधा इंच आगे करके सेंटर की कट लगाना है, जैसा इसमें दिख रहा है वैसा, और वहां से इसको मिलाना है। जैसा इसमें यहाँ पे दिख रहा था, यहाँ पे आप सेंटर का पॉइंट लगाइएगा यहाँ पे, और यहाँ से जब इसको मेजरमेंट कीजिएगा यहाँ से, तो अपने आप ही परफेक्ट अटैच हो जाएगा। समझ गए? चलिए हम एक अटैच करके दिखाते हैं आपको। शायद से इसमें कोई भी problem नहीं आना चाहिए। देखिए ऐसा ऐसा लेंगे, यहाँ पे रिवर्स मारेंगे और ऐसा करके देखिए ऐसा हल्के हाथों से हम लगा देंगे ऐसे वाले में। अगर आपको यहाँ पे छोटा है तो थोड़ा सा यहाँ की भाग जो है, यहाँ वाली भाग, यहाँ पे थोड़ा आस्तीन को टाइट रखिएगा, यानी स्लीव को टाइट रखिएगा और इसको थोड़ा नम कर दीजिएगा तो अपने आप ही परफेक्ट आ जाएगा। अब ऐसे पकड़ना है, देखिए हम क्या करते हैं, ऐसे पकड़ते हैं, ऐसे ऐसे पकड़ लेते हैं और आसानी से इसको जो है ऐसे चढ़ाते चले जाते हैं, ठीक है। हमने इसमें कोई भी खींच खाच नहीं किया है। देखिए यहाँ पे सेंटर मिल रहा है, ओके। अब इसी तरीके से हम पीछे की साइड लगाते चले जाएंगे। अब यहाँ पे है थोड़ा सा खींच देंगे ऐसे करके, ठीक है। इससे क्या होता है कि ग्रिप जो है अच्छा बनता है। देखिए ये हमारा ज्वाइंट हो चुका है और फिनिशिंग से ज्वाइंट हुआ है। देखिए आप ऐसा देखेंगे तो एकदम परफेक्ट फिनिशिंग से ज्वाइंट हुआ है। अब दूसरे साइड अभी हम ज्वाइंट कर लेंगे। देखिए कितने अच्छे तरीके से यहाँ पे फिट हो गया है, ठीक है, एकदम जबरदस्त। तो ये हमारा sleeves attach हो चुका है और फाइनल कुछ इस तरीके से दिखेगा, फुल फिनिशिंग के साथ है। आपको अगर यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा नए होंगे तो। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।